गांज वेलकम बैक टूद चैनल होप करता हूं कि आप लोग काफी जाद अच्छे होंगे आज हम लोग रिव्यू कर रहे हैं All New Maruti Suzuki के Desire ZXI Plus AGS Variant की अगर बात करें Desire की तो आपको इसके अंदर काफी सारे Variants मिल जाते हैं LXI, VXI, ZXI and ZXI Plus अगर आपको CNG Variant अप्ट करना है तो आपके पास Option मिल जाता है VXI and ZXI Variant के अंदर और अगर आपको Automatic Variant चाहिए तो आपके अपास Option है VXI, ZXI and ZXI Plus के अंदर बात करें अगर इसके Engine Option की तो आपको इसके अंदर मिलता है 1.2 लीटर का Advanced K-Series Dual Jet Dual VVT Engine जो प्रेड्यूस करता है 66 Kilowatt की पावर and डबल बन थ्री एनम ओफ पीक तॉर और अगर बात करें इसके Costing की तो यह इसका एक्ष्वर्म प्राइज है 9,17,500 रुपीज और ओन रोड यह कॉस्ट करता है 10,60,000 रुपे एक प्रॉक्सिमेटली अगर आपको कोई भी मारूती की कार बुग करानी है मारूती सुजू की एरेना डीलर्शिप वाली तो आप लोग रीच कर सकते हैं बगगा लिंग मोंटर्स जो की कोटला मुबारकपूर के अंदर है जो आपको अगर टेस्ट रैप चाहिए या फिर कार के बोगिंग करानी यह अगर आप पार्ट देखेंगे तो यह आपको पूरा LED के अंदर मिलेगा और यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे तो जो इसका इंडिकेटर है वो आपको हेलोजन के अंदर यहाँ पर मिलता है और वहीं जो अगर आप अंटरनी नोटिस करते हैं तो यह आपको की गई थी 2017 में तो यह डूल ग्रिल इसके इंदर आया करती थी अपर वाली बट अब इसके इंदर सिंगल ही जो ग्रिल है वो ऑफर की गई है जिसके सराउंड में आपको क्रोम एसेंस का जो वर्क है वो यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा और इन बिट्वीन आपको जो सुसःपक सीरोव काफी जादा यहां पर ब्रॉड मिल जाता है यहीं पर आपको वाइसेंस प्रेइट 25 mm जो हाइट है वो मिलती है आपको 15 15 mm वहीं जो वील बेस है वो इसका 2450 mm और इसके अंदर आपको मिलता है जो वील साइज यहां पर आपको ओफर किया गया है वो है 15 इंचिस का अगर टायर साइज की बात करें तो 185, section 65, r15 का जो टायर है वो यहां पर ओफर किया गया है अपोलो का लनाक 4G जो की काफी ज़ादा अच्छा टायर है आप इसको अगर रग्ड भी यूज करते है तो आपको यहाँ पर मिलता है और जो मिरर है यह आपको इलेक्टरिकल एजस्मेंट और रिट्रेक्टेबल जो उप्षेन है उसके साथ ओफर किया गया है साथ ही अगर आप यहाँ पर नोटिस करेंगे तो इसको बी पिलर है वो आपको ब्लाक मैटन फिनिश में मिलेगा और विं अगर आपको यहाँ पर मिलता है और यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे तो चोटा सा जो फ्रेम के अंदर आड़ कर दिया गया है साथ ही मैं आपको थोड़ा सा दूर से दिखाना चाहूंगा कुछ ऐसी आपको लुक यहाँ पर मिल जाती है कार की और बात करें इसके र हो दोख का पूरे डीरेल का यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिल जाता है हिले जेंदर रिवर्सलाम जो भी है यहां पर आपको डि жायर के इंदर वेजींग मिल जाती है एंडं बोल्ड जो है डिके इंदर पीछे आपको यह अपन और एक कुछ गिश्गार करना है तो उससी किया गया उसके दुरू आप इसको अनलॉक कर सकते हैं यहां पर आपको जो कैमरा है उसकी भी प्लेस्मेंट ऑफर की गई है साथ ही अगर मैं बात कर उसके बूट स्पेस की तो 378 लीटर का जो बूट स्पेस है वो आपको यहां पर ऑफर किया गया है यहां पर मैं आपको पेरवील अगर आप देखेंगे तो आपको मिलता 165 Section 80 R14 का जो आपको मिल जाता है जो कि लोग यहां पर मिलेगा अगर आप इस साइड मूव आन करेंगे तो जो पेट्रोल रुफिलिंग पॉइंट है वो आपको यहां पर लेफ्ट एंट साइड पर ऑफर किया गया है और 37 लीटर का जो फ्यूल टैंक के पैसिटी है वो आपको यहां पर मिल जाता है तो अब चलते वोड एसेंट्स है वो आपको यहां पर ऑफर कर दी गए है इस से पहले जो फेसलिफ्ट से पहले जो कार आती थी उसके अंदर आपको यह पूरा डाक फिनिश के अंदर मिलता था बट अब अब यह आपको नाचुरल फिनिश के अंदर ऑफर किया गया है जो काफी जादा कर सकते हैं यहां पर आपको लॉक का बटन मिल जाता है दूसरे पैसेंजर साथ आपको अगर चाहते हैं लॉक है यहां पर आपको एक लिट्र तक की बॉटल यहां पर आप स्टोर कर सकते हैं इसकी सीट्स जो की एड्जेस्टिबल headrest के साथ आती है चार वे adjustable headrest आपको यहाँ पर मिल जाते हैं और यहाँ पर अगर आप notice करेंगे तो fabric seats आपको मिल जाती है और adjustable height के साथ height adjustment के जो system है वो आपको यहाँ पर driver seat पर मिलता है साथ ही आप इसको recline कर सकते हैं आगे भीचे slide कर सकते हैं तो सारे feature आपको इस variant के अंदर offer कर दिये गए हैं साथ ही मैं आप लोग को बता दू कि इस variant के अंदर automatic जो variants है उसके अंदर आपको ESP और hill hold का जो feature है वो भी आपको automatic variants के अंदर सिर्फ offer किया गया है यहाँ पर मैं आपको लोग को सबसे पहले दिखाना चाहँगा इसका steering wheel और आप steering wheel देखेंगे तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा D-cut के अंदर यहाँ पर भी आपको natural wood जो finish है वो offer कर दी गई है और यहाँ पर अगर आप notice करेंगे तो जो controls है वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं audio controls और यहाँ पर आपको मिल जाते है cruise control यहाँ पर आपको स्वेरेंड के अंदर cruise control भी offer किया गया है यहाँ पर आपको calling controls मिल जाते हैं और अगर बात करें इसके steering wheel के adjustment की तो आपको tilt function के साथ मिलता है टेलिस्कोपिक के जो option है वो यहाँ पर आफर नहीं किया गया है साथ ही अगर हम बात करें इसके वाइपर कंट्रोल की तो यहाँ पर आपको वाइपर कंट्रोल मिल जाते हैं यहाँ पर आपको हैड लाइट के निल जाते हैं जिसके इंदर आपको lead me to home और follow me to home का जो feature है वो ID colored के अंदर मिल जाते हैं इस variant के अंदर जिसके अंदर आपको useful informations offer की गई है जो कि आप यहां पर देख सकते हैं साथ ही अगर बात करें इस साइट तो यहां पर आपको स्टार्ट सब्सक्राइब उफर किया गया है और यहां पर आपको यहां पर देख सकते हैं साथ ही बात करें अगर इसके सेंटर पार्ट की तो यहां पर आपको मिलता है सिल्वर एसेंट्स का वर्क इसके सराउंड में इस इवेंट के पास हजाड लैम का स्विच मिल जाता है और यहां पर आपको जो सिक्यूरिटी सिस्टम में वर्क कर रहा है तो उसके लिए यह जो लाइट है वो ब्लेंक होती रहती है यहां पर आपको 17.78 सेंटिमीटर का जो उसके इंफोटेंट में सिस्टम यहां पर ऑफर किया गया ंडियोड अप्टो आपल कारपे नविगेशन के उप्षिंन है वह आपको यहां पर फूरा ऑफर किया जाताए और यहां पर आपको यह पर देख सकते हैं माईलेज बगराभी आपको पूरी है यहां पर हो हो रह वो भी आपको यहां पर मल जाता है, यहां पर आपको phone के storage के लिए space दिया गया है, यहां पर आपको 2 cup holds offer किये गए है, यहां पर आपको satin finish के अंदर जो look है, इसके surround मिलेगी, इसके जो lever है, gear lever इसके आसपास, और साथ ही आप इसको manual के अंदर भी drive कर सकते हैं, जो कि मैंने आ इंदर भी दिखाया हुआ था यहां पर आपको चो इसका है वह ओफर किया गया है यहां पर आपको क्रोम वर्क मिल जाता है 12 वोल्ड का 120 वाट का सौकेट आपको यहां पर भी ओफर किया जा रहा है और अगर आप नोटिस करेंगे इसके गलव वक्स की तरफ तो डीसेंट मिलेगा टिकेट होल्ट से मिलेगा मैनुवल आयर वियम यहां पर आफर किया गया दैनाइट फीचर के साथ यहां पर आपको ऑफ-on मिलता इसकी रूफ-लाइट के साथ साथ ही माइक जो है वह यहां पर ऑफर कड़ा दिया गया है सो यह कुछ आपके फ्रंट लोक जो कि और यहां पर आपको जो और फिनिश के अंदर जाएगा अगर आपको यहां पर आपको जो आंब्रेस के साथ और यहां पर आपको यहां पर आपको कुछ ऐसी सीट्स अफर की गई है और रियर में आपको जो है एसी वेंट्स ओफर किये गए हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप अपना फोन विगरा स्टोर कर सकते हैं 12 वोल्ट का एक्टाप्टर सॉकेट यहां पर मिल जाता है और यहां पर आपको जो है स्टोरेज पीछे पीछे जो बैक सीट्स ह वहाँ पर आपको storage मिल जाती है back pocket यहाँ पर आपको available नहीं दी गई है अगर बात करें इसके roof की तो यहाँ पर आपको एक और roof lamp available मिल जाता है जो handles है वो आपको grab handles तीन grab handles यहाँ पर offer करा दिये गई हैं यहाँ पर देख सकते हैं अब बात करें इसके comfort की तो seat मैंने जो front वाली है वो अपनी height के हिसाप से adjust की हुए 5 feet 8 inches मेरी height है और अच्छागासा जो space है वो आपको leg space यहाँ पर offer किया गया है बात करें अगर headroom की तो headroom भी आपको अच्छागासा यहाँ पर offer किया गया है और जो इसके under thigh support है वो भी आपको यहाँ पर अच्छागासा मिल रहा है यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पैरों को बिल्कुल उपर की तरफ किया हुआ है और अगर मैं इसको बिल्कुल नीचे की तरफ कर दूं तो बिल्कुल भी जो support है को आप मेरे को पूरा मिल रहा है कोई ऐसे problem यहाँ पर नहीं आ रहे है तो अच्छागासा जो space है वो यहाँ पर आपको मिल जाता है और फ्रेंट लोक आपको ऐसा मिलेगा है डाशबॉर्ट विगर रहेगा सो यह था वॉकर रॉंड रव्यू ओफ डिजायर जैक्साइप प्लस आटमाटिक वीरेंट आपको एक और कैसे लिए कि कॉमेंट करके बता है साथ ही वीडियो को लाइक करें चैनल को करें मिलतर एक सुड़ी में और नए अपडेट के साथ तिल देन टेक केर बी सेफ बबाए जैहन